ब्लैक होल क्या है? ब्लैक होल कितने बड़े है? ब्लैक होल कैसे बनते है? यदि ब्लैक होल काला है तो वेग्यानिकों को कैसे पता चलता है? कि ब्लैक होल का है? क्या एक ब्लैक होल पृत्यू को नस्ट कर सकता है? और नासा ब्लैक होल की स्टडी कैसा कर रहा है? ए वीडियो इनी सारे प्रश्णों के उत्तरों से भरा हुआ है जैसे आपको यंड तक जरूर देखना जाए आप इस चानल पर नए हो तो सब्सक्राइब पीजिए और आल नोटिफिक्शन वाले घंटी को दबा दीजिए और वीडियो पसंद आई तो कमेंट शेर और लाइक करना मत बु चोल लेता है इतनी भएंकर होती है गुरुत वाकरश्ण की खिचाई ब्लैक होल में से कोई प्रकाश भाहर नहीं नेकल सकता है इसलिए लोग ब्लैक होल को नहीं देख सकते है ब्लैक होल इन्वीजिबल होते है विशेशूपकोन के साथ जैसे कि स्पेस टेलिस्कोप्स ब् लग सकते ही कैसे जो तारे ब्लैक होल के बहुत करीब होते हैं और वो तरह अन्य तारों की तुलना में अलग styl स काम करते हैं ब्लैक होल लाळ सकते या को लगता है कि सबसे छोटे ब्लैक ओल सिर्फ एक आटम जितने चोटे होते एक ब्लैक होल बहुत चोटे होते लेकिन इनका मास यानि वजन एक बड़े पहाड जितना होता है किसी भी वस्तु का मास उस वस्तु में पदार्टों का कितना अमाउंट या उस वस्तु में कितना सामान भरा हो इस पर होता है एक अन्य प्रकार के ब्लैक होल को स् इन ब्लैक होल का मास एक साथ एक मिलियन सूरज के मास से आधिक होता है। वेग्यानिको को इस बात का प्रूफ मिला है कि हर बड़ी आका जंगा में एक सुपरमेस्व ब्लैक होल होता है। पृत्वी की आकाजंगा मिलकी वे के सेंटर में एक सुपर मैस्व ब्लैक होल है जिसे सैगेटेरियस ए इस नाम से जाना जाता है। सैगेटेरियस एका मास लगभग चार मिलियन सूरज के बराबर होता है और ये बहुत बड़ी बॉल्स के अंदर फिट होता है जो कई मिलियन पृत्यू को पकड़ सकता है। ब्लैक होल कैसे बनते हैं वेग्यानिको को लगता है कि ब्रहमान की शुरू होने पर सबसे छोटे यानि एक अटम जितने छोटे ब्लैक होल का निर्मान हुआ था। जब एक बहुत बड़े तारे का केंद्र आपने आप गीर जाता है या ढहे जाता है तो स्टेलाल ब्लैक होल बन जाते हैं जब एक बड़े तारे का केंद्र आपने आप गीर जाता है या ढहे जाता है तो ये एक सुपर नोवा तयार करता है सुपर नोवा एक ब्लास्ट कर त lemons वाला तारा है जो अंतरिक्ष में तारी की हिस्से को बिलास्ट करता है वेग्यנिकों का मानना है कि सुपर मैसु ब्लेक होल उसी समय बनाए गए थे जब वे अकाश कमे थे अगर ब्लेक होल जाहा तो वेग्यनिक के से जानते हैकि वे वहा है ब्लैक होल को नहीं देखा जा सकता है क्योंकि ब्लैक होल का मजबूत गुरुत वाकरशन ब्लैक होल के बीच में प्रकाश को खीचता है लेकिन वेग्यानिक ये देख सकते हैं कि ब्लैक होल के चारो और तारो और ग्यास को ब्लैक होल का मजबूत गुरुत वाकरश इस तरह की रोश्नी को इंसान याखों से नहीं देखा जा सकता है, वैग्यानिक हाई एनर्जी वाली रोश्नी को देखने के लिए अंतरिक्ष में सैटलाइट्स और टेलिस्कोप्स का उप्योग करते हैं, क्या ब्लैक होल पृत्यू को नश्ट कर सकता है, ब्लैक होल अंतरिक ब्लैक होल के अंदर नहीं गिरेगी, ब्लैक होल में सूरज के समानी गुरुत्वाकर्शन होगा, पुर्तिवार अन्यगर ब्लैक होल की परिक्रमा करेंगे, क्योंकि वे आप सूर्य की परिक्रमा करते हैं, वैसे ही ब्लैक होल की करेंगे, सूरज कभी भी ब्लैक होल में नहीं ट्रावल कर रहे हैं यह अंतरिक्षान वेग्यानिकों को ब्रह्मान के बारे में सवालों की जवाब देने में मदद करते हैं ठैंक्स पॉर वाचिंग इस वीडियो